पृष्ठ संख्या एक सौ सैतालीस। वे आँखें।
अंधकार की गुहा सरीखी उन आँखों से डरता है मन, भरा दूर तक उनमें दारुण दैन्य दुख का नीरव रोदन।
वह स्वाधीन किसान रहा, अभिमान भरा आँखों में इसका। छोड़ उसे मझधार आज, संसार कगार सदृश वह खिसका।
लहराते हुए खेत दृगों में हुआ बेदखल वह अब जिनसे, हंसती थी उसके जीवन की हरियाली जिनके तृण तृण से।
आँखों ही में घूमा करता, वह उसकी आँखों का तारा। कारकुनों की लाठी से जो गया जवानी में ही मारा। पृष्ठ संख्या 148।
बिका दिया घर द्वार महाजन ने ना ब्याज की कौड़ी छोड़ी, रह रह आँखों में चुभती वह कुर्क हुई बरधों की जोड़ी।
उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती? अह आँखों में नाचा करती, उजड़ गई जो सुख की खेती।
बिना दवा दर्पण के घरनी स्वर्ग चली आँखें आती भर, देख देख के बिना दुध मुही बिटिया दो दिन बाद गई मर।
पृष्ठ संख्या एक सौ उनचास। घर में विधवा रही पतोहू, लक्ष्मी थी यद्यपि पति घातिन। पकड़ मंगाया कोतवाल ने, डूब कुएँ में मरी एक दिन।
खैर पैर की जूती जोरू ना सही एक दूसरी आती, पर जवान लड़के की सुध कर सांप लोटते फटती छाती।
पिछले सुख की स्मृति आँखों में क्षण भर एक चमक है लाती, तुरंत शून्य में गढ़ वह चितवन, तीखी नोक सदृश बन जाती। अभ्यास।
कविता के साथ।
एक, अंधकार की गुहा सरीखी उन आँखों से डरता है मन। क, आमतौर पर हमें डर किन बातों का लगता है?
ख, उन आँखों से किसकी ओर संकेत किया गया है?
ग, कवि को उन आँखों से डर क्यों लगता है?
घ, डरते हुए भी कवि ने उस किसान की आँखों की पीड़ा का वर्णन क्यों किया है?
अंग, यदि कवि इन आँखों से नहीं डरता, क्या तब भी वह कविता लिखता?
दो, कविता में किसान की पीड़ा के लिए किन्हें जिम्मेदार बताया गया है?
तीन, पिछले सुख की स्मृति आँखों में क्षण भर एक चमक है लाती। इसमें किसान के किन पिछले सुखों की ओर संकेत किया गया है? पृष्ठ संख्या 150। चार। संदर्भ सहित आशय स्पष्ट करें। क।
उजरी उसके सिवा किसे कब पास दुहाने आने देती।
ख। घर में विधवा रही पतोहू, लक्ष्मी थी यद्यपि पति घातिन।
ग। पिछले सुख की स्मृति आँखों में क्षण भर एक चमक है लाती। तुरंत शून्य में गढ़ वह चितवन तीखी नोक सदृश बन जाती।
पाँच। घर में विधवा रही पतोहू, खैर पैर की जूती। जोरू, एक ना सही दूजी आती। इन पंक्तियों को ध्यान में रखते हुए वर्तमान समाज और स्त्री विषय पर एक लेख लिखें।
कविता के आसपास किसान अपने व्यवसाय से पलायन कर रहे हैं। इस विषय पर परिचर्चा आयोजित करें तथा कारणों की भी पड़ताल करें।
शब्द छवि,
सरीखी,
यानी समान,
दारुण,
यानी घोर, निर्दय, कठोर,
चितवन,
यानी दृष्टि,
बेदखल,
यानी हिस्सेदारी से अलग करना,
कारकुन,
यानी जमींदारों के कारिंदे,
कुर्क,
यानी नीलामी,
बरधों,
यानी बैलों,
घरनी।
यानी घरवाली या पत्नी।